जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे मकर राशि वालों के लिए सितंबर 2020 का महीना कैसा रहेगा। सबसे पहले बात करेंगे ग्रहों के हो रहे इस महीने में राशि परिवर्तन की। ग्रहों के परिवर्तन के साथ कौन-कौन से योग मकर राशि वालों के लिए इस समय पर बन रहे हैं। इसके बाद बात करेंगे व्यापार, बिजनेस, जॉब, प्रोफेशनल, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, विद्यार्थी और साथ ही साथ बात करेंगे आपके लिए स्वास्थ्य की। और अंत में बात करेंगे उन खास उपायों के बारे में जो कि इस सितंबर के माह को आपके लिए यादगार बना सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस महीने हो रहे ग्रहों के राशि परिवर्तन के बारे में और कौन से ऐसे योग हैं जो कि इस समय पर आपकी राशि के लिए बन रहे हैं। शुक्र इस महीने में 1 से लेकर 27 सितंबर तक कर्म भाव से सुख और कर्म का संबंध बना रहे हैं। जॉब से जुड़ी हुई आपकी समस्याएं हल होंगी और खुशनुमा यादगार समय आपके लिए यह रहेगा। वहीं इस समय 15 सितंबर तक सूर्य स्वग्रही रहेंगे, जो कि ससुराल ननिहाल आपका अच्छा सोचने वालों से समस्याओं का सामना आपको इस समय पर देखने को मिल सकता है। रिश्तों में कड़वाहट आ सकती है, आपको संभल कर रहना चाहिए। बुध 2 से 21 सितंबर तक आपके भाग्य भाव में स्वग्रही और उच्च राशिगत रहेंगे, आपके भाग्य को चमका रहे हैं, पर आपको इस समय पर कर्म जरूर करना होगा। साथ ही साथ सुख भाव में रोचक योग बन रहा है, जो कि भूमि संपत्ति से संबंधित आपके सपनों को साकार करने में सहायक होगा। आपकी राशि में सस योग है, जो कि समझदारी से आपको बिजनेस और प्रोफेशन में लाभ पहुंचा रहे हैं। बृहस्पति और केतु का चांडाल दोष 22 सितंबर तक रहेगा। 22 सितंबर तक बृहस्पति चांडाल दोष से निकलेंगे, लेकिन तब तक रिश्तों में कड़वाहट और धन हानि देखी जा सकती है। 23 सितंबर से राहु और केतु का परिवर्तन होगा और राहु शिक्षा भाव में प्रवेश करेंगे। विद्यार्थियों और प्रेम लव रिलेशनशिप में कुछ रुकावटें आ सकती हैं। तो चलिए बात करते हैं मकर राशि के लिए व्यापार और आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में। यह समय धन संबंधित मामलों में आपको सावधान रहने के साथ ही साथ आपके लिए धन से धन कमाने के योग भी इस समय पर हैं। यह समय आपके खर्च और कर्ज में बढ़ोतरी हो सकती है, इसलिए आप अपने खर्च के ऊपर पूरा ध्यान इस समय पर जरूर रखें। व्यापार के लिए शासकीय योजनाओं से आपको लाभ मिल सकता है। शासकीय मामलों में आपका कोई बिजनेस संबंधित अटका हुआ काम इस समय पर आगे बढ़ सकता है। यह समय कामों में बदलाव करना, कार्य के लिए स्टाफ में बदलाव करना आदि भी संभव है। यात्राओं में अवसर विशेषकर पारिवारिक रूप से बन रहे हैं। यात्राओं के विस्तार के लिए आप यात्राओं पर इस समय पर जा सकते हैं। फाइनेंशियल से संबंधित मामलों में पेपर वर्क दस्तावेजों पर आप इस समय पर भरोसा ना करें और ना ही बिना देखे अच्छी तरह से बिना जांच पड़ताल करें उसे आगे बढ़ाएं। इन जरूरी बातों पर आपको संभल कर इस समय पर रहने की जरूरत है। दोस्तों, शेयर बाजार, वायदा बाजार, भूमि संपत्ति की खरीदी बिक्री में अपनी सोच से अधिक परिणाम आप प्राप्त कर सकते हैं। बस आपको धैर्य इस समय पर रखना होगा। यह समय fashion, automobile, manufacturing, import export से जुड़े लोगों के लिए बहुत ही लाभ के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। होटल, रेस्टोरेंट, खाद्य पदार्थ, सैलून, इनमें भी अच्छे अवसरों की प्राप्ति आपको हो सकती है।
अब बात करते हैं जॉब और प्रोफेशन की। यह समय पर आपके उच्च अधिकारी, आपके सहकर्मी आपका साथ देने के लिए उपस्थित हैं, लेकिन उनका साथ आपको तभी प्राप्त होगा जब आप उनकी सहायता के लिए भी तत्पर इस समय पर रहेंगे। आपके अपने कामों के लिए किए गए प्रयास और मेहनत खास तौर पर नजर आएगी, जिसके कारण आपके बॉस, आपकी उच्च अधिकारी इस समय पर आपकी प्रशंसा कर सकते हैं। सफलता के साथ आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, परंतु आपको अपनी एकाग्रता बनाकर रखनी होगी। आय के नए सोर्स आप इस समय पर बनाने वाले हैं। प्राइवेट क्षेत्रों में काम के साथ साथ ऐसी बातें जिसमें आप अपने स्किल्स का उपयोग कर कुछ एक्स्ट्रा इनकम जनरेट भी कर सकते हैं। दोस्तों, पुराने और आधे अधूरे कामों को इस समय पर सही वक्त पर सही सीमा के अंदर आपको पूरा करने का प्रयास करना होगा। यह महीना आपके लिए इनकम के नवीन साधन प्राप्त करने के लिए आपको साथ प्रदान कर सकता है। जॉब के लिए अप्लाई करना, जॉब के लिए कुछ बदलाव, सही समय पर काम करना आदि बातों में यह समय शुभमय साबित होगा। विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आपकी क्रिएटिविटी और अन्य बातों के साथ आगे बढ़ना, सही कामों पर ध्यान देना आप इस समय पर चाहेंगे और इन बातों में आपको सपोर्ट भी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा एंटरटेनमेंट और एंजॉयमेंट जरूरी है, परंतु आप यदि इन बातों को अधिक महत्व दे रहे हैं तो आप अपने लक्ष्य से इस समय पर भटक सकते हैं। गलत बातों, गलत चीजों, नशों और आदि लत में आप इस समय पर पड़ सकते हैं, जिससे आपको इस समय पर बचने की जरूरत है। बात करें फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की, तो यह महीना आप चाहे महिला हो या पुरुष हो, आपको इस समय परिवार के साथ शॉपिंग करने का सुख और सौभाग्यशाली अवसर प्राप्त हो रहा है। महीने के मध्य से महीने के अंत तक आप देखेंगे आपका life partner, love partner, business साझेदारी में आपकी मधुर वाणी, प्रेममयी बातें आपकी इस समय को शुभमय बना सकती हैं। यात्राओं पर भी आपके खर्च इस समय पर होंगे और कुछ खरीदने के लिए आप इस समय पर प्रचलित रहेंगे, परंतु आपको ध्यान रखना होगा कि आप अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें, अपनी कीमती चीजों को, धन को संभाल कर रखें। धन संबंधित चोरी आदि की घटना भी रह सकती है। प्रेम प्रसंग में प्रेमी और प्रेमिका को एक सूत्र में मिलते हुए देखा जाएगा और यह समय अनुकूल है। अगर आप पुनः विश्वास के साथ इस बारे में अपने परिजनों से बात करेंगे तो आपको परिजनों का साथ भी मिलेगा। परिवार के साथ समय बिताने, घूमने फिरने के लिए परिवार का पूरा साथ आपको मिलेगा। धार्मिक और मांगलिक कार्यक्रम में भी परिवार का साथ आपको मिलेगा, बशर्ते आप इस समय नकारात्मक सोच से दूर सिर्फ सकारात्मक बातों के लिए तैयार और तत्पर रहें। आप में विश्वास और सहजता रहेगी और परिवार के संबंधों में मजबूती इस समय पर मजबूती आएगी। बात करते हैं आपके लिए स्वास्थ्य की, तो यदि आप इस समय पर अपने खान पान में लापरवाही बरतेंगे तो आपको पेट से संबंधित स्वास्थ्य समस्याएं निश्चित रूप से परेशान करेगी। चोट, दुर्घटना आदि बातें भी रह सकती हैं। अच्छे स्वास्थ्य के लिए आपको नियमित दिनचर्या इस समय पर बनानी होगी। सोमवार, शनिवार और मंगलवार को आप रात्रि काल के समय में यात्राएं ना करें। और दोस्तों, चाहे व्यक्ति कोई भी हो, महीने में कुछ दिन ऐसे जरूर रहते हैं जब नकारात्मक बातें, तनाव, परेशानियां अधिक रहती हैं।
और ऐसा होता है हमारे मन व मस्तिष्क के स्वामी चंद्रमा के अशुभ स्थितियों के कारण। सितंबर के महीने में 6 व 7 सितंबर, 16 व 17 सितंबर, 24 और 25 सितंबर को आपको विशेषकर अपना ध्यान रखने की जरूरत है। अब बात करते हैं उन उपायों के बारे में जिनसे आप इस महीने को अपने लिए बेहद ही शानदार बना सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में स्थिरता की कमी देख रहे हैं, चाहे वह किसी भी प्रकार से हो, मानसिक हो या फिर किसी अन्य प्रकार से हो, अगर आपको अपने जीवन को सही रास्ते पर लाना है और एक स्थिरता प्राप्त करनी है तो 1 सितंबर को अनंत चतुर्दशी के पावन अवसर पर आपको श्री हरि विष्णु भगवान को पीले पुष्प अर्पित करने हैं और श्री विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना है। दोस्तों, यदि आपकी कुंडली में पितृ दोष है तो 17 सितंबर को सर्वपितृ अमावस्या पर आप इस दिन दक्षिण दिशा की दीवार पर अपने परिजनों की फोटो उन पर हार चढ़ाकर प्रतिदिन उनकी पूजा करें। अधिक मास का प्रारंभ भी 18 सितंबर से हो रहा है। यदि घर में नकारात्मक शक्तियां हैं और वह नहीं जा रही हैं तो उन नकारात्मक शक्तियों से छुटकारा प्राप्त करने के लिए अधिक मास के प्रारंभ को आप हल्दी में पानी डालकर हल्दी का घोल बनाकर इससे घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ घर की महिला स्वास्तिक का चिन्ह जरूर बनाएं। तो दोस्तों, यह कुछ उपाय हैं जिन्हें करके आप अपने लिए समय को शानदार बना सकते हैं। तो दोस्तों, जाना आपने मकर राशि वालों के लिए सितंबर 2020 के राशिफल के बारे में।